हलो फ्रेंट्स NDC News देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साल तर्शना कौशल NDC News हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरिज तो दोस्तों देखना ये रहेगा कि आज NDC News में आपके लिए क्या है खाथ त्याग राज में कुम मेली की रोनक से पूरा शहर जगमगा रहा है पूरे मेली को इस बार 20 अलग-अलग सेक्टरों में बांटा गया सेक्टर सोला में हम जैसे ही पहुँचे वहां अलग-अलग किसं के बाबाओं से हमारा सामना हुआ काउबॉय, टोपी वाले बाबा, आठ फिर जटाओं वाले बाबा तो कहीं पर टांग पर बरसों से खड़े बाबा लेकिन हर बार की तरह इस बार के कुम का मुख्या कर्शन तो नागा बाबा ही है नागा सादू यानि के शरीर पर एक भी कपड़ा ना पहने वाले सादू, चाहे जूना खाड़ा हो, निर्वानी कोई भी अन्य खाड़ा, नागा सादू इन खाड़ों में जरूर मौजूद होते हैं पूरे शुदेर पर भस्म लगाई, ये सादू आपको बुलाते हैं, आपके माते पर भस्म लगाते हैं और दान की अपेक्षा करते हैं इन नागा सादू से मिलकर एच्चे मागे बड़े ही थे कि अचानक हल्ला शुरू हो गया भी डेकोर भाग रही थी, हमने एक सादू को रोक कर इस हल्ले और भाग दोड का कारन पूछा पता चला कि एक नागा सादू को भगवान शिव का आश्रिवाद मिल गया है और ये नागा बाबा अपने लिंग से एक कार खींचने वाला है हमारा कैमरा तुरंट हरकत में आ गया इस तरह की बात हमने अभी तक सिर्फ कानों से सुनी थी आज पहली बार ये चमतकार अपनी आँखों से भी देखने वाले थे नागा सादू को तुरंट गैंदे के फूल की मालाओं से लाद दिया गया करीब सौ से जादा लोग वहां जुटे हुए थे अनाउंस्मेंट करने वाला पूरे जोरो शोरो से चिला रहा था नागा बाबा को शिवजी ने खास आश्रिवाद दिया यकीना हो तो खुद अपनी आँखों से देख लो भीड में आस्ता की लहर और तेज हो गई हम भी भीड में घुस चुके थे फिर शुरू हुआ असली खेल नागा बाबा ने अपने लिंग से कार में लगी रसी को बांथा और हर हर महादेव के साथ कार को खींचना शुरू कर दिया कार की ड्राइविंग सीट पर भी एक बाबा बैठा था देखर साफ समझ में आ रहा था कि गारे का असली कंट्रोल दो उसके हाथ में है लेकिन फिर भी कम से कम 150 किलो की कार को अपने लिंग से खींचना कोई आम बात नहीं थी लेकिन ये कैसे संभव है किसी भी व्यक्ति में क्या भगवान के आश्रिवात से इतनी शक्ति आती है या इसके पीछे कौपी दूसरा ही कारण है दरसल नागा साथू वो साथू माने जाते हैं जो दुनिया वालों की बातों से उपर उठ चुके हैं इसलिए उन्होंने इंसानी जीवन के तीन मूलवूद बंधन रोटी कपड़ा मकान छोड़ दिये और हम जितने नागा साथू से मिले उन्होंने बताया कि उनका कोई घर नहीं होता जंगलों में घुंगते रहते हैं पाड़ों में रहते हैं और हर कुछ हर महीनों में अपने रहने का स्थान बदलते रहते हैं खान पान भी उनका बहुत सैमित होता है ऐसे में वो कहते हैं किसी क्रह में इन लोगों ने अपने पूरे कपड़े त्याग दिये थे लेकिन इंसाने श्रीट तो सभी के लिए सम्मान है इसलिए किसी भी किसम की उतेजना को महसूस कर पाएं इसलिए नागासादू बनने के साथ ही लिंग की नसों को ओपरेशन करके कार दिया जाता है इसके बाद नागासादू का लिंग सिर्फ मास का एक टुकड़ा भर रह जाता है यही कारण है कि नागासादू इससे भार उठाने गाड़े खीचने जैसी भ्रम पैदा कर सकते हैं